यह सच है कि नहीं, no one knows, but suspicion है, तो यह भी एक pointer है, कि यह भी one of the actors हो सकते हैं, कि deep state का कोई एक हिस्सा है, जो शायद facilitate कर रहे हैं, क्योंकि security failure तो बहुत बड़ा है ना, इस टाइप के security failure इतने बड़े लेवल पे अमेरिका में, जिनका technology, उनका intelligence gathering mechanism दुनिया में पेस्ट है, तो 70 साल पहले बहुत बार ऐसे चीज़े हो चुके हैं, पर लास 40-50 साल से intelligence gathering mechanism इतने स्ट्रॉंग हो गए है, कि यह साले चीज़े में अमेरिका में होता नहीं है, तो यह भी एक suspicion है, नमस्कार दोस्तो, hello friends, आज का topic, Trump का assassination attempt के उपर है, जो failed attempt हुआ है, Trump को murder करने की जो कोशिश क ही गई है, और बाल-बाल बज गए है, इसके उपर है, ताजा खबर है, पर यह खबर के उपर मेरा discussion नहीं है, मेरा discussion है, इसके पीछे जो background factors है, circumstances है, कौन-कौन से actors है, इसमें involved या हो सकते हैं, अभी तो किसी को 100% पता नहीं है, पर कौन-कौन से हो सकते हैं, यह भी है, इसक impact, इसका लाब किसको जाने वाला था, अगर Trump का एसा थिरिशन कंप्रीट हो जाता, अगर उनको माला जाता, तो उसमें फाइदा किसको हो रहा था, और किसको नुकसान हो रहा था, और अब जो वो बज गया है, अब किसको फाइदा हो इस सारे चीजे हम discuss करेंगे, और यह न पूरा जो प्लॉट है, ट्रॉम को मानने की कोशिश, उसके कान के अंदर से जो गोली निकल गई, बाल-बाल बज गया, यह जो सारी सिचुएशन है, जो सर्कम्स्टैंसे है, इसका एक हमें एनालेसिस करना चाहिए, किस सिचुएशन में यह चीज हुआ, जैसे आप देखो कि इसमें एक्टर्स कौन-कौन से है, यह भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है, दुनिया में एक बहुत बड़ा लेफ्ट विंग, यानि की बाम-पंथ के साइट के लोग, जो है न, जो बहुती कटर बाम-पंथ के साइट के लोग, पूरे दुनिया में, इनका एक बहुत ब कोशिश करता है जैसे इंडिया में भी लोगों ने कोशिच करी थी regime जेचंज करने की उई सेम लोग इन वाल्ड हो सकते हैं दूसरे लोग कौन से इन वाल्ड हो सकते हैं जैसे देखो कि एमारी दुनिया में दो बड़े जाता तो रश्या के लिए अच्छा था यूक्रेन के लिए भी अच्छा था वार शायद रुख जाता ये जिलन्सकी और जो यूक्रेनियन जो कुरप्ट गवर्नमेंट है ये तो हजारों लाखों करोडों जैसे ये घफला करके पैसा कमा रहे हैं ये शायद बंद हो जाता त ये रश्या-उक्रेन वार का जो फेक्टर्स है जैसे जेलन्सकी उसके अड्मिन्स्ट्रेशन उनके बैकर्ज जो है अमेरिका में उनका इंवाल्मेंट हो सकता है और वी इनफेक्ट हो सकता है जिसका पॉसिबिल्टी जादा है जो हमास जो टेरिस्ट ऑगरनाइश्टेशन है जो इसराइल के उपर हमला कर दिया इन लोगों ने जो वार अभी चल रहा है उसका एक बहुत-बड़ा फैक्टर हो सकता है क्योंकि हमास के बहुत सारे बड़े तादार में हमास के जो बैकर्स है वो अमेरिका में अमेरिका में में है स्पेशली कॉलेजिस यूनिवर्सि इसको माट दिया पर जो वह कुंद करने की कोशिश करा था ऐसासिनेशन करने की वह बंदा बीस साल का था और उसके लिफ्ट-विं टेंडेंसी इसने ये लेफ्ट-विंग जो असोसेशिशन से सुसाइटीज है इन में इन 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 इस इस बंदेने चंदा भी दिया है इन द तो कई न कई ये फैक्टर भी बहुत हो सकता है कि ये हमास इस्राइल वार के साथ इसका डिरेक्ट रिलेशन हो सकता है यह कि आज कल पूरे दुनिया की उनिवर्सिटीज में देखा जा रहा है कि एक लहर आ रहा है यह सारे जो लेफ्ट विंग ओगनाइजेशन का उसके साथ थोड़ा सा टेरिरिस सिंपथाइजर्स का भी एक वह हो गया है यह बहुत बड़ा फैक्टर है अब जो तीसा जो फैक्टर है यह थोड़ा सा ग्राउंड ब्रेकिंग है थोड़ा सा शॉकिंग है बहुत सारे लोगों का यह suspicion है, at this stage suspicion ही है, suspicion है कि इसमें शायद US administration का, यानि कि US America का जो security agencies है, इसमें शायद कोई एक छोटा सा कोई division कई पे कुछ है, जो शायद इसके साथ involved भी हो सकता है, जैसे बहुत सारे लोगों का शार्क है, जैसे Department of State अमेरिका में आपने सुना होगा, बहुत ही powerful है, यह तो elected body नहीं है, पर elections में, country के running होने में, government चलने में, इनका बहुत बड़ा फेक्टर है, तो Department of State, जिसको बहुत लोग एक तरह से बोलते हैं कि Deep State, अपने यह टर्म सुना होगा, एक government के पीछे एक government, जैसे पाकिस्तान में बहुत बोलते हैं कि एक Deep State है, ज उसको तो आधी चीजे पता ही नहीं होती है, बहुत जादा उसका दिमाग तो पूरा सठिया गया है, तो बहुत सारे लोग suspicion यह करते हैं कि पूरे administration अभी Deep State ही अमेरिका में चला रहा है, यह सच है कि no one knows, पर suspicion है, तो यह भी एक pointer है कि यह भी one of the actors हो सकते हैं कि Deep State का कोई ए intelligence gathering mechanism दुनिया में best है, तो ऐसे देखा नहीं जाता, generally, last के देखो, 30-40 साल में ऐसा हुआ नहीं है, उससे पहले अमेरिका के history में, 50 साल पहले, 70 साल पहले, बहुत बार ऐसे चीज़े हो चुके हैं, पर last 40-50 साल से intelligence gathering mechanism इतने strong हो गये हैं, कि यह सारे चीज़े में अमेरिका में होता नहीं है, तो यह भी एक suspicion है, और एक factor, जो लोगों के मन में suspicion, यानि कि शक पैदा कर रहा है, पते क्या है, कि investigation शुरू होने से पहले ही, जो FBI है, जो महां का investigative agency है, जो internal investigations, जो अमेरिका में जो है न, देश के अंदर जितने भी सारे investigation हैं, वो FBI करते हैं, और देश के बाह involvement लोग सोच रहे हैं, नहीं तो इतनी जल्दी investigation शुरू होने से पहले ही, FBI के तरफ से एक news ये भी आया था, कि शायद ये lone wolf attack है, अब ये lone wolf क्या होता है, कि कोई एक बंदा जो खुद के, शायद ideology के हिसाब से, खुद के ही प्रयास से शायद करा होगा, किसी larger group या कोई organization का backing नहीं है, वो बंदा कोई होता है, सरफिरा कोई होता है, कुछ से कुछ कर देता है, इस टाइक को हो सकता है, तो इन लोगों ने बहुत पहले ही ये suggest कर दिया, investigation करने से पहले ही, तो ये एक शक पैदा कर रहे है, बहुत लोग के mind में, अभी तो देखो, सबसे अची बात ही देखी होगी, कुछ कुछ ऐसा ही है, आपको शक नहीं होता कि एक building जो सामने clear view है, ट्रम के उपर, उसके उपर कोई नोगों ने कोई intelligence mechanism, कोई frisking, कोई sanitation, कुछ नहीं करा, तो शक तो पैदा करता ही है, अब देखो कि ये सारे चीजों से न, ट्रम बज गया अची बात है, एक तो आपको समझनी पड़ेगी, जो मैंने बहुत सारे पहले के discussions में भी discuss करी है, कि चाइना तो clear winner है, अगर ट्रम को कुछ हो जाता है, अभी चाइना के आखों में ट्रंक ना, बहुत खट अगला है, तो चाइना तो clear benefactor है, अगर ट्रम को कुछ हो जाता है, बेनिफिशर लोग जो पुरे दुनिया में फैले हुए है, जो सोरोस टाइप के लोग, ये भी हो सकते हैं, अब इनका भी तो backing चाइना ही करता है, तो दो factors है, पर चाइना कहीं न कहीं दोनों factors में involved है, और इस्राइल हमास ये factor तो है, रशिया यूकरेन वार ये तो है, इस सारे factors है, और उसमें नुकसान किसका होता, हमने तो बोला कि Trump का कुछ हो जाता, तो फाइदा किसका होता, नुकसान किसका होता, नुकसान होता, रश्या यूकरेन वार में, ये वार और खेचेगा, और खेचेगा, अगर Trump नहीं होगा तो in the future, बहुत लोग मरेंगी यूरप में, और ये conflict भी resolve हो जाएगा ये चीज़ देखो किसको फाइदा है, Hamas को loss है, Israel को फाइदा है, ऐसी बात नहीं है दोनों के लिए फाइदा मंद है कि war जल्दी खतम हो जाए, यही तो Trump कोशिश कर रहा है ये दोनों wars, Trump जल्दी जल्दी वो खतम करने की पात कर रहा था तो यह देखो, यहाँ पर भी impact है, Israel के लिए बहुत बड़ा जटका होता, अगर उसको कुछ हो जाता इंडिया के लिए भी बहुत बड़ा factor है क्योंकि आपको तो पता है, पहले discussions में भी मैं बता चुका हूँ क्योंकि यह जो करेंट जो डिमोक्राइट पार्टी का जो युएस गवर्नमेंट है, यह बहुत ही होस्टाइल है इंडिया के ओपर, इंडिया का रेजीम चेंज करने के भी इन लोगोंने कोशिश करा काफी बार, लोग ऐसे शक करते हैं, कोई जो भी इंवॉल्ब्मेंट जिसका भी है, उनके साथ यह कॉमन फैक्टर्स दे को सारे मिल रहे हैं, तो इंडिया का भी बहुत बड़ा लुकसान होता, क्योंकि एक और बार अगर एक डिमोक्राइटिक गवर्नमेंट आ गया न, डिमोक्राइट्स का, तो इंडिया के लिए सबसे इंट्रेस्टिंग बात, एंड में एक और चीज बोलूंगा, कि अब ट्रॉम्प जो बच गया है न, बगवान के मर्जी से, डिवाइन इंटर्वेंशन से, जैसे भी हो, लोग तो यह बोले हैं कि एक दू सेकेंड पहले न, ट्रॉम्प ने थोड़ा सा ऐसे सर घुम अब इसका इंपक्ट इस एलेक्शन पे कासा होगा है, गलोबल एफेस पे कैसे होगा, रश्या-उक्रियन वर के ऊपर कैसे होगा, इस्राइल, हमास के योद में कैसे होगा, यह सारी जो फेक्टर्स हैं, यह में दूसरे वीडियों में डिसक्स करूँगा, तो ऐसे ही बने यह आई यह मेरे साथ मेरे विडियो इसके ऊपर कमेंट डाली इफ you don't agree to anything if you like it or of course put a like on it and I'll see you in the next video till then thank you bye